Hello everyone, welcome to studyiq. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Odisha के करंट अफेयर, नवंबर महीने के 2023 करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है Dr Vipan Goyal, जैसा कि आप सबको पता है। बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं। सारे अपडेट्स जो हैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे, पीडीएफ वगैरह सब चीज़ें, और प्लस इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप odisha PCS की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप बैचेज में एडमिशन ले सकते हैं। इस कोर्स का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको नीचे मिल जाएगा। नहीं तो आप studyiq ऐप और वेबसाइट के ऊपर जाके भी कोर्सेज को परचेज कर सकते हो। आपको एक कोड लगाना है वीआईपी लाइव, तो आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं जी पहले क्वेश्चन से। लक्ष्मी जो है स्कीम ऑफ Odisha के बारे में आपसे क्वेश्चन है, ये क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल इसका इन आपका फुल फॉर्म देख लेते हैं क्या है। That is location accessible, location accessible multi modal initiative scheme है ये। और what is this, ये है क्या चीज़, ये location accessible multi modal initiative scheme है क्या? देखिए पॉइंट देखते हैं, ऑप्शन फिर उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे। Under the scheme the state government provide loans to the women self help group, नहीं ये ऑप्शन गलत है। The services first commenced in the Malkangiri district of Odisha, yes ये बिल्कुल सही है। Option number B is the correct answer. और इस स्कीम के अकॉर्डिंग जो है स्टेट गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड कर रही है assured and affordable, assured and affordable जो है आपको ट्रांसपोर्टेशन, खास करके आ, उन लोगों के लिए, मतलब सभी लोगों के लिए across the, across the state transportation आपको अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर प्रोवाइड कर रही है, जिसके कारण जो ग्राम पंचायत हैं वो कैपिटल सिटी से जो है आपका कनेक्ट हो सकेंगे। तो जाने के हमने इजीली सबको प्रोवाइड करना है कि गांव से बंदा शहरों में आ सके। Option number B is the correct answer, second only is the right answer. यहाँ पे हम last connectivity in the state और इंटरमोडल कनेक्टिविटी और transportation on to health services की बात कर रहे हैं इस स्कीम के according. This is important one. Next question की बात करते हैं, गवर्नर ऑफ Odisha के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा सही है। Former CM of Bihar has been appointed as the governor of Odisha, ये ऑप्शन गलत है। फॉर्मर सीएम ऑफ झारखंड हैं जिनका नाम है रघु रघुबर दास, रघुबर दास, रघुबर दास, इनको अपॉइंट किया गया है गवर्नर ऑफ Odisha, ना कि बिहार के। तो पहला ऑप्शन गलत हो गया है। गवर्नर को जो शपथ होती है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दिलाते हैं। जो गवर्नर को शपथ होती है वो ये बिल्कुल सही है। सर जॉन हुबाक जो हैं ये पहले गवर्नर रहे हैं Odisha के, ये भी बिल्कुल सही है। तो second and third is the correct answer. आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए Odisha के पहले सीएम का नाम क्या है। Option number B is the correct one.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, इनके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है कि कौन सी यहाँ पे सही देखने को मिल रही है। 2023 is being celebrated as the international year of millet, यानी कि श्री अन्ना की बात चल रही है, ये बिल्कुल सही है, यूनाइटेड नेशन ने इसके बारे में बात करी थी। Odisha has been awarded as the best performing millet promotion state at the National Convention on Nutri Cereal in 2021। 2021 में जो national convention on nutri cereal हुई थी तो उसमें Odisha को number one state best performing state के बारे में बोला गया था, ये भी ऑप्शन आपका सही है। तो दोनों के दोनों ऑप्शन सही हैं, सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगर मैं तुमसे बात करूं Indian Institute of Millet, Indian Institute of Millet Research Centre की बात करी जाए तो वो कहां पे है? हैदराबाद तेलंगाना में देखने को हमें मिलता है। Option number C is the right one. Next question देखिए जी, दारंगी बदी। देखो अगेन मैं आपको बता दूं, मैं मतलब हो सकता है कि मेरी प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत स्टेट के जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, जिले होते हैं, लोकल चीज़ें होती हैं, उसमें थोड़ा बहुत मेरी आ, मतलब हेर फेर हो जाए, लेकिन मैं कोशिश करूंगा मैं वर्ड्स पूरे करेक्ट बोलूं, ठीक है। तो दारंगी बदी, इनके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है कि क्या स्टेटमेंट सही है। It is known as the sand city of Odisha, गलत। It is located in the Khordha district of Odisha, Khordha district of Odisha में देखने को मिलता है, ये भी गलत। It is the only place of Odisha which experience the snowfall during the winter, ये बिल्कुल सही है कि सर्दियों में यहाँ पे जो है बर्फ देखने को हमें मिलती है, और इसीलिए जो इसको हम क्या कहते हैं, कश्मीर ऑफ Odisha के नाम से भी जानते हैं, कश्मीर ऑफ Odisha के नाम से, क्लियर। और ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? That is the Kandhamal, Kandhamal district के अंदर लोकेटेड है। Option number B C is third only is the correct answer. एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, इसे कश्मीर ऑफ Odisha इसीलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा जो क्लाइमेट की सिमिलैरिटी है बिल्कुल वो आपके कश्मीर जैसी देखने को हमें मिलती है। तीन हज़ार फीट जो है हाइट देखने को हमें मिलती है और टूरिस्ट डेस्टिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर प्लेस है। और यहाँ पे superior quality of organic turmeric यानी कि हल्दी देखने को हमें मिलती है, जिस जो ऑलरेडी यहाँ का जीआई टैग देखने को हमें मिलता है। ऑर्गेनिक टर्मरिक को यहाँ, टर्मरिक यानी कि हल्दी को यहाँ पे जीआई टैग है। तो यहाँ पे third only is the correct answer. Next question देखिए, अम्मा Odisha नबीन Odisha स्कीम ये क्या है? ये स्कीम किसके लिए है? और देखिए जी, ये डेवलप करेगा banking infrastructure in the rural areas so that ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं बैंकिंग स्ट्रक्चर के साथ जुड़े हों, फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, और वहाँ पे हेरिटेज सिटीज़ बनाना गांव में, ये भी बिल्कुल सही है। और इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना प्राइमरी स्कूल के लिए, यानी कि स्कूल होने चाहिए और टीचर्स वगैरह, ये सही है आपका। डेवलप मिशन शक्ति इंफ्रास्ट्रक्चर, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो सारे के सारे ऑप्शन आपके सही हैं, all of these is the correct answer. अब मैं आपसे बात करना चाहूंगा कि जो अम्मा Odisha नवीन Odisha स्कीम थी, ये एक महीने के लिए लॉन्च करी गई थी, अक्टूबर अक्टूबर 10 से लेकर नवंबर 10 तक लॉन्च करी गई थी।
लेकिन इसका प्रोग्राम जो है कंप्लीट तेरह दिन में हो गया था। और इस तेरह दिन का प्रोग्राम जो हमने लॉन्च किया था वो लॉन्च किया था क्योंझर, क्योंझर डिस्ट्रिक्ट के, और इसको कंक्लूड किया गया जजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत। कंक्लूड जजपुर में और स्टार्ट कहां पे हुआ, क्योंझर डिस्ट्रिक्ट में। और इस कैंपेन के अंतर्गत हमने न्यू Odisha की इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करी, Odisha में, डिस्ट्रिक्ट में, ब्लॉक में, पंचायत में और गांव के अंतर्गत। और इसके लिए तैंतीस सौ सत्तानवे, thirty three hundred ninety seven crore के प्रोजेक्ट जो है अक्रॉस the state आपके लगाए जाएंगे और ये फोकस जो है हर गांव हर पंचायत के ऊपर देखने को हमें मिलेगा। और चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने ये स्कीम जो लॉन्च करी थी वो लॉन्च करी थी कोरापुट में, कोरापुट में, नुआपाड़ा, ठीक है, और आपका जजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत लॉन्च करी थी। और ये एक वर्चुअल लिंक दिया गया था और वर्चुअल लिंक जो है आपका कहाँ से आया था, भुवनेश्वर से आया था। तो this is important one. हर, हर पंचायत को यहाँ पे पचास लाख रुपए जो है देखने को मिल रहा है। थ्री थ्री नाइन सेवन करोड़ का प्रोजेक्ट है, हर पंचायत को पचास लाख रुपए जो है इस स्कीम के अकॉर्डिंग मिलेंगे। तो सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next question, Simlipal tiger reserve के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है कि कौन सी यहाँ पे स्टेटमेंट सही है। It is located in the Angul district of Odisha, ये गलत है, ये मयूरभंज में देखने को में मिलता है, मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ऑफ Odisha में। तो दूसरा है it is officially recognised as tiger reserve in nineteen seventy three, ये सही है। ये भरे पानी वाटरफॉल जो है इसके अंतर्गत देखने को मिलता है, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, third, second and third only is the correct answer. एक चीज आपको और बताना चाहूंगा, सिमिलिपल जो टाइगर रिजर्व है ये सराउंडेड है काफी ज्यादा हाई प्लेटूज और हिल्स के साथ सराउंडेड देखने को हमें मिलता है। और यहाँ पे जो ट्विन पीक्स, जो हाईएस्ट पीक्स हैं यहाँ की, ट्विन पीक्स यानी कि हाईएस्ट पीक है, और वो कहाँ पे है, that is in the Khairiburu, Khairiburu and Meghasini, Khairiburu and Meghasini, ये दो हाईएस्ट पीक देखने को हमें मिलती हैं। और प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत इनको जो है ये टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो हैं फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं और सेमी ग्रीन पैचेस देखने को मिलते हैं। और ये अकेला सिमलीपाल टाइगर रिजर्व अकेला जो है जगह है जहाँ पे मेलेनिस्टिक मेलिन्स्ट, मेलिनिस्टिक जो है टाइगर्स देखने को में मिलते हैं। ये मेलेनिस्टिक टाइगर रिजर्व का मतलब क्या है, मेलिनिस्टिक टाइगर्स का मतलब क्या है, जो टाइगर है ना उनके ऊपर जो डार्क स्ट्राइप्स देखने को मिलती हैं, ऐसे पैचेस देखने को में मिलते हैं, क्योंकि उनके अंदर जो है जेनेटिक म्यूटेशन देखने को हमें मिली है। तो ये ध्यान रखना, मेलिनिस्टिक टाइगर्स के लिए यहाँ पे सिमलीपाल टाइगर रिजर्व देखने को हमें मिलता है। बहुत सारी यहाँ पे ट्राइब्स रहती हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ कोल्हा की, संथाल की, ठीक है, और आपका भूमिजा, ये प्रोमिनेंट ट्राइब्स देखने को हमें मिलती हैं। वैसे तो गोंड है, बतौदी, खादिया, ये बहुत सारी ट्राइब्स हैं। और साल जो है यहाँ का डोमिनेंट ट्री देखने को हमें मिलता है। और इनको सिमलीपाल टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंतर्गत इंक्लूड किया गया था मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंतर्गत 2009 के अंदर। तो this is important one. Option क्या बनेगा, second and third is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी क्या है, छेलीगाड़ा मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट जो है वो कौन से जिले में लोकेटेड है? उड़ीसा के। ये जो मल्टीपर्पज मीडियम प्रोजेक्ट है ये आपका रिवर जो है that is Badjor, river Badjor के पास है और ये ट्रिब्यूटरी है किसकी? वंशधारा की। ये ट्रिब्यूटरी है वंशधारा की, क्लियर। और गांव कौन सा है? छेलीगाड़ा ही गांव है और इन the Gajapati district. गांव का नाम छेलीगाड़ा है, डिस्ट्रिक्ट का नाम गजपति है और वंशधारा जो है ये रिवर की ट्रिब्यूटरी बदजोर के पास जो है ये इरिगेशन प्रोजेक्ट देखने को हमें मिलता है। और ये, ये जो प्रोजेक्ट है ये पानी प्रोवाइड करेगा ब्रह्मपुर सिटी को, ब्रह्मपुर सिटी को प्रोवाइड करेगा। यहाँ पे 36 मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी पैदा करी जाएगी और ये तीन जगहों के ऊपर करी जाएगी गजपति डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पे? That is in the Shiali, Shiali Loti and Kankata, Shiali Loti, Kankata and Dekili, Dekili. यहाँ पे जो है 36 मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी पैदा करी जाएगी। और यहाँ पे जो है ये आपके that is 1.13 kilometre long tunnel देखने को हमें मिलती है जो कनेक्ट करती है छेलीगढ़ा, छेलीगढ़ा रिजर्वायर को और किसके साथ? That is the Godahara, Chheligada, Chheligada reservoir को गोड़ाहाड़ा, गोड़ाहाड़ा ये रिजर्वायर के साथ जो है कनेक्ट करती है। 1.13 किलोमीटर की ये कैनाल देखने को हमें, टनल देखने को हमें मिलती है। और ड्रिंकिंग वाटर जो है ब्रह्मपुर, बरहामपुर डिस्ट्रिक्ट गंजम के ये पानी प्रोवाइड करेगी, ये ध्यान रखना। लेकिन ये इरिगेशन प्रोजेक्ट गजपति डिस्ट्रिक्ट में है, पानी बरहामपुर, बहरामपुर भी कह देते हो आप लोग, गंजम डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे ये चीज देखने को मिलेगी। तो option number one is the correct answer, option number one. Next question देखिए, देबरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है जिसे हम मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? उड़ीसा के। तो ये है that is Bargarh, Bargarh के पास देखने को हमें मिलता है और ये सिचुएटेड है near the city of Sambalpur, Sambalpur शहर के पास देखने को हमें मिलता है, हीराकुद डैम के पास देखने को हमें मिलता है। हीराकुद डैम आपको पता है महानदी रिवर के ऊपर है और जो है इस सेंचुरी को सेंचुरी घोषित किया गया था 1985 में। और यहाँ पे जो है स्पेशल मेंशन किया गया है एक फ्रीडम फाइटर के जी का, that is Veer Veer Surendra Sai. Veer Surendra Sai ji का काफ़ी मेंशन यहाँ पे किया गया है। और रेबेलियन के टाइम पे ब्रिटिश जो वीर सुरेंद्र साई हैं उनका यहाँ पे बेस देखने को हमें मिला था, that is in the कौन सी जगह के ऊपर, that is the Bara Pathara, Bara Pathara ये बेस देखने को मिला था वीर सुरेंद्र साई जी का यहाँ पे in this century only. Clear. एक चीज तुम्हें पेपर में पूछा जा सकता है, ये देबरीगढ़ 48 इनिशिएटिव भी लिया गया था, उड़ीसा सरकार ने इसको लिया है। यहाँ पे क्या है कि हमें जो।
जो है जो विलेजर्स हैं उनको जो है जैसे वाइल्ड लाइफ होती है उनके ऊपर कोई अटैक ना कर दे या विलेजर्स वाइल्ड लाइफ के ऊपर कोई अटैक ना कर दे, ठीक है। तो और इस चीज़ के लिए हमें इन चीज़ों से बचा के रखना है सबको। यहाँ पे देवरीगढ़ 48 इनिशिएटिव है, इस वाइल्ड लाइफ में विलेजर्स को भी और वाइल्ड लाइफ को भी प्रोटेक्ट करके रखना है। Option number C is the right answer, option number C, this is important one, clear. यहाँ पे देखिए जी, यहाँ पे Simlipal tiger reserve and wildlife sanctuary देखने को मिल रही है, ठीक है। तो this is important, ये है सतकोसिया और ये सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप देखने को हमें मिल रही है। So Debrigarh is the correct answer, here is the Debrigarh, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रणति नायक जो जिनको फैसिलिटेट किया है सीएम ने, पाँच मेडल्स इन्होंने नेशनल गेम्स में जीते हैं, ये कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं? तो ये जिम्नास्टिक से बिलोंग करती हैं। Option number C is the correct answer. और इन्होंने 37 जो नेशनल गेम हुई थी गोवा के अंतर्गत, वहां पे पाँच मेडल जीते हैं। और चीफ चीफ मिनिस्टर जी ने जो है आई I mean इनको जो अवार्ड मिला है वो 23 लाख रुपीस का मिला है और पाँच मेडल मिले हैं जिसमें चार गोल्ड और एक इन्होंने सिल्वर जीता है। और इनके जो हेड कोच हैं वो हैं अशोक मिश्रा, जिन्होंने जिनको इन्होंने कंग्रेचुलेट भी किया है प्रणति नायक जी ने। तो this is important one, ये याद रखना है, 23 लाख रुपीस का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, कौन सा शहर जो है उड़ीसा का मोस्ट पोल्यूटेड सिटी है, नेशनल पोल्यूशन बोर्ड द्वारा ये घोषित किया गया है। अगर मैं बात करता हूं सबसे ज़्यादा सीवियर जो आपका इंडेक्स है बेगूसराय बिहार में और उसके बाद भुवनेश्वर उड़ीसा में। तो उड़ीसा का सबसे ज़्यादा खराब शहर कौन सा हुआ? भुवनेश्वर। अदर और अदरवाइज पूरे इंडिया में बेगूसराय, then Bhubaneswar, then Chittor Chittoor Andhra Pradesh में देखने को हमें मिलेगा। तो ये याद रखना, ये आपका सोर्स जो है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड द्वारा लिया गया है। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा? Bhubaneswar is the correct answer, क्योंकि यहाँ पे उड़ीसा का शहर शहर पूछा था। अगर उड़ीसा वर्ड ना आएगा तो बेगूसराय ऑप्शन बन जाएगा। Option number D is the correct answer. Next question देखिए जी, महेश्वर मोहंती जिनका रिसेंटली देहांत हुआ है, ये ये आपके स्पीकर थे असेंबली ऑफ which state, ये उड़ीसा के जो है फॉर्मर जो है फॉर्मर वो थे, that means speaker थे। This is important one. और महेश्वर मोहंती जो हैं ये पूरी असेंबली से बिलोंग करते हैं, पाँच बार लगातार यहाँ से जीते हैं 1995 से लेके 2019 तक। 1995 में जब जीते थे तो इनकी सीट जनता दल से थी, जनता दल से, यानी कि एक बार जनता दल से जीते हैं और उसके बाद जो चार बार जीते हैं ये बीजू जनता दल से जीते हैं आफ्टर the 2000 year, यानी कि 2000 के बाद जब 19 साल इन्होंने रूल किया है वो चार बार जीते, I mean चार बार जीते हैं बीजू जनता दल से। Option number one is the correct answer. Next question देखिए, इंटरनेशनल मिलेट कन्वेंशन जो है आपका रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया गया कहां पे? This is in the Bhubaneswar. Option number B is the correct answer. और ये जो है ये दो दिन का इंटरनेशनल कन्वेंशन मिला कहाँ पे? जनता मैदान, जनता मैदान भुवनेश्वर के अंतर्गत। और इसका जो थीम था वो क्या था? Millets, millets ancient grains, millets ancient grains for modern challenges, ancient grains for modern challenges. ये जो आपका इंटरनेशनल कन्वेंशन मिलेट्स का है ये फोकस किसके ऊपर करता है? That is a tribal heritage of millets. And यहाँ पे मिलेट्स एंटरप्रेन्योरशिप की मिशन शक्ति ग्रुप की सक्सेस के बारे में भी यहाँ पे हमें पता चलता है। तो यहाँ पे ट्राइबल हेरिटेज ऑफ मिलेट्स और यहाँ पे सक्सेस स्टोरीज जो मिलेट्स के एंटरप्रेन्योरशिप की है मिशन शक्ति ग्रुप के अंतर्गत, वो भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज करवाई गई थी। Option number B Bhubaneswar is the correct answer. Amma hospital योजना ये लॉन्च किया गया किस स्टेट में? तो ये उड़ीसा में लॉन्च किया गया। और इसका एम क्या था? इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना और सफिशिएंट मैन पावर लेके आना, हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो हैं आपकी प्रोवाइड करना। स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे डिसाइड कर रही है 147 जो हेल्थ सेंटर्स हैं जहाँ पे हाई पेशेंट लोड रहता है, इस स्कीम के साथ जो है उनको ट्रांसफॉर्म किया जाएगा और वहां पे infrastructure infrastructure facility, man power यहां पे प्रोवाइड करी जाएगी, सो that यहां पे जो मतलब जो रीज़न होता है इंफ्रास्ट्रक्चर या मैन पावर के कारण किसी पर्सन की डेथ हो सकती है, उसको बचाने की यहाँ पे बात करी गई है। तो option number one is the correct answer. Five five T transformation of one one forty seven health facilities across the Odisha under Amma hospital. ये पहला फेज जो कंप्लीट होगा अक्टूबर 2023 में और यहाँ पे फंड जो है आपके स्टेट बजट से लिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन, इसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है कि कौन सी करेक्ट है। तो नंबर वन, जो उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन है ये फ्री क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करता है इंग्लिश में स्टूडेंट्स को, specially from the semi urban and the rural areas. ये ऑप्शन आपका सही है कि सेमी अर्बन और रूरल एरियाज में स्टूडेंट्स को ये इंग्लिश क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करता है। ये बॉयज ओनली स्कूल है? नहीं, ये को एड है। को एड का मतलब बॉयज गर्ल्स दोनों का है। The general body is the apex body of Sangathan headed by the Honorable Minister School and Mass Education as a President. ये बिल्कुल सही है कि जो इनके जनरल बॉडी होती है उनको हैंडल कौन करते हैं? Honorable Minister School and Mass Education, और वो आपके चेयरमैन और प्रेसिडेंट रहते हैं। सो इसका मतलब क्या बना? पहला और तीसरा ऑप्शन जो आपका सही है, option number D is the correct answer, option number D. Next question देखिए, one of the country's largest open air fair, open air fair देखने को मिला और जिसका नाम है बाली यात्रा। ये ऑर्गेनाइज किया गया किस रिवर के किनारे पे? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया महानदी रिवर के किनारे पे। और यहाँ पे बाली यात्रा में हम सेलिब्रेट करते हैं स्किल्स और उन एक्सपर्ट सेलर्स की जो, जो, जो आपके वो होते हैं ना, मतलब नाव वगैरह एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाते हैं, उन सेलर्स की जिन्होंने कलिंग को बनाया, ठीक है, कलिंग को बनाया, उस टाइम के प्रेस्टिजियस प्रॉस्परस एम्पायर को बनाया। बाली यात्रा जो है ये सेलिब्रेट करी जाती है कहाँ पे? That is in the Cuttack. Cuttack जो जहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का बर्थ प्लेस है और यहाँ पे ही नेशनल राइस रिसर्च सेंटर भी देखने को हमें मिलते हैं। Option number one is the right one. So here is the Mahanadi, Mahanadi river. Next question, state level children celebration Mahak जो है ऑर्गेनाइज किया गया, ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया? So this is in the Bhubaneswar. Option number C is the correct answer. और ये टेस्टामेंट है पोटेंशियल, यूनिटी और power of, power of dreams residing in the hearts of our state children. जो स्टेट के जो बच्चे हैं उनके अंदर जो पोटेंशियल है, यूनिटी है, पावर है, जो ड्रीम है उनके अंदर हार्ट के अंतर्गत, उसका टेस्टामेंट है और ये सेलिब्रेट करता है that is a future leader of Odisha को, यानी कि कल को आगे जाके बच्चे जो हैं, लीडर्स बनेंगे उड़ीसा स्टेट के। Option number C is the right one. Deputy speaker of Odisha के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है कि कौन सी सही है। नंबर वन, आर्टिकल 63 डील करता है डिप्टी स्पीकर के बारे में, गलत। संविधान का आर्टिकल जो है आपका 178 वो डील करता है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में। दूसरे पॉइंट कहता है the deputy speaker resign by writing to the president, नहीं, डिप्टी स्पीकर स्पीकर को रिजाइन देता है, स्पीकर डिप्टी स्पीकर को रिजाइन देता है, दूसरा भी गलत हो गया। और सालुगा प्रधान जो है डिप्टी स्पीकर हैं उड़ीसा के, ये ऑप्शन आपका सही है। Third only is the correct answer. आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए अभी हमारे करंट में जो स्पीकर हैं आपके उड़ीसा असेंबली के वो कौन है, तो ऑप्शन क्या बनेगा जी, third only is the right one. Next question देखिए, बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना, इसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बतानी है। बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना की स्टेटमेंट कौन सी सही है? ये योजना जो है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज प्रोवाइड करती है, ये सही है, और ये उन वल्नरेबल फैमिलीज़ की हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करती है जहां पे एनुअल पाँच लाख हेल्थ कवरेज आपको मिलेगी, प्लस एक्स्ट्रा पाँच लाख जो है वीमेन मेंबर्स को मिलेगा, यानी कि टोटल उनका उनके पास हो गया दस लाख। ये ध्यान रखना, एक्स्ट्रा पाँच लिखा है यहाँ पे, एक्स्ट्रा पाँच फॉर विमेन, यानी कि विमेन को एक्स्ट्रा पाँच मतलब दस lakh at empanelled private hospital, ये भी सही है। The eligible beneficiaries are provided with a Biju Swasthya Kalyan Yojana smart health card by using which they can avail the benefit, ये बिल्कुल सही है, उनको स्मार्ट हेल्थ कार्ड दिए जाएंगे जिससे वो अपना बेनिफिट ले सकेंगे। ये सारी की सारी स्टेटमेंट जो है आपकी सही है, all of these is the correct answer. ये जो योजना है ये लॉन्च करी गई थी पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 2018 को, जिसका एम क्या था, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज था और स्पेशल फोकस जो है हेल्थ प्रोटेक्शन के ऊपर, इकोनॉमिकली वल्नरेबल फैमिलीज को इनको प्रोवाइड करना है। और ये सारा ट्रीटमेंट जो होगा वो कैशलेस होगा, किसी भी डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत नहीं है। और ये ये जितने भी आपके government medical colleges, hospitals, blood bank, सब में जो है आपकी फ्री फैसिलिटीज जो है हेल्थ सर्विसेज आपको दी जाएंगी। और यहाँ पे हेल्थ केयर जो beyond the government medical college hospital उनको भी प्रोवाइड किया जाएगा। पाँच लाख रुपए आपको मिलेंगे, एनुअल हेल्थ कवरेज होगा, और दस लाख रुपए विमेन मेंबर्स को मिलेंगे। प्राइवेट में भी आप जो है जा सकते हैं। और एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि इस स्कीम के अंतर्गत ये सारे लोग जितने बीजू कृषक कल्याण योजना card holders, BPL card holders और जितने भी कार्ड होल्डर्स हैं, no income low income families हैं, वो भी इस स्कीम के अंतर्गत कवर होती हैं। तो option number C is the correct answer, all of these is the right one. Next, Shaheed Rendo Majhi medical college जो इनॉग्रेट किया गया है सीएम ने, और इनॉग्रेट किया है ये कहाँ पे? तो that is in the Bhawanipatna. तो option number four is the correct answer. और ये जो भवानीपटना है यहाँ पे एक most ambitious Lakshmi bus service भी जो है सीएम ने फ्लैग ऑफ करी यहाँ पे। और इस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की जो वर्थ है वो है बारह सौ करोड़ प्लस रुपया यहाँ पे खर्च किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज जो है यहाँ पे आपका जो इस्टेब्लिश किया गया है वो तैंतालीस, तैंतालीस एकड़ लैंड के ऊपर किया गया है, जिसका एक्सपेंडिचर तीन सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए देखने को हमें मिला है। और इस कॉलेज के पास हंड्रेड एमबीबीएस सीट देखने को हमें मिलेंगी। This is important one. और इस, इस, इसका जो नाम है ये शहीद रेंदो माझी मेडिकल कॉलेज, ये एक लेजेंडरी फ्रीडम फाइटर जो डिस्ट्रिक्ट के हैं रेंदो माझी के नाम पे रखा गया है भवानीपटना के। तो option number four is the right one. Next question देखिए जी, केबीके डिस्ट्रिक्ट, इनमें से कौन सी जगहें हैं वो केबीके डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा का पार्ट हैं। What is this KBK? This is called Kalahandi, लिख देता हूं मैं आपको, कालाहांडी, बालनगीर, बालनगीर एंड कोरापुट, ये डिस्ट्रिक्ट हैं उड़ीसा के, ठीक है। एक्चुअली क्या है कि जो आपका उड़ीसा का उड़ीसा का दक्षिण वाला हिस्सा है और आपका वेस्टर्न वाला हिस्सा है, ये आपका खा, खास करके मोस्ट बैकवर्ड जो है एरिया देखने को मिलते हैं। और इस एरिया में प्लानिंग कमीशन करना, मतलब प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है, खास करके इन तीन डिस्ट्रिक्ट में, कालाहांडी, बालंगीर एंड कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में। और बानवे तिरानवे की अगर मैं बात करूं, नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री की बात करूं, ये तीन जो बड़े डिस्ट्रिक्ट थे इनको रीऑर्गेनाइज किया गया था आपके आठ डिस्ट्रिक्ट में, यानी कि इन तीन डिस्ट्रिक्ट को हमने आठ डिस्ट्रिक्ट में कन्वर्ट कर दिया। और इसमें कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं आपके, देखिए जी, मलकानगिरी है, ये सही है, ठीक है, और नुआपाड़ा है, ये भी सही है, देवगढ़ नहीं है, और उसके बाद जो है सुंदरगढ़, ये भी नहीं है, और नुब्रांग, नुब्रांगपुर ये है, बिल्कुल सही है। पहला, दूसरा, पांचवा जो है आपका सही है, यानी कि डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। अब बात करते हैं, ये आठ डिस्ट्रिक्ट की बात करी है जिसमें हमने तीन में ऑप्शन तो टिक कर गए, मैं रिपीट कर रहा हूं, मलकानगिरी, नुआपाड़ा, ये नुआपाड़ा, ठीक है, और नबरांगपुर, ये तो तीनों आ ही गए ऑप्शन में, पहला, दूसरा, पांचवा। इसके अलावा कोरापुट की अगर हम बात करें, ठीक है, और कोरापुट के बाद जो है हम बात करते हैं कालाहांडी, कालाहांडी, और उसके बाद जो है रायगढ़, रायगढ़, ठीक है, बालंगी जो है आपका नुआपुड़ा, नुआपुड़ा भी है, नुआपुड़ा, नुआपड़ा, नुआपड़ा और बालंगीर एंड सोनेपुर, तो ये पांच और हैं, ठीक है। रिपीट कर रहा हूँ, देखो आठ के आठ मैं बता रहा हूँ आपको, मलकानगिरी, नुआपाड़ा और नबरंगपुर तीन, उसके बाद है कोरापुट और कालाहांडी, सोनेपुर, रायपुरा और उसके बाद जो है आपका दिस इज द कालाहांडी हो गया है, कोरापुट हो गया है, मलकानगिरपुर हो गया है, मलकान नबरंगपुर हो गया है और रायगढ़ हो गया है, नुआपाड़ा हो गया है और बालंगीर हो गया है, बालंगीर, ठीक है, बालंगीर। तो ये बालंगीर, तो टोटल जो है पांच, ये तीन, ये तो आठ हो गए। तो option number four is the correct answer, option number four. So ये हैं जी आपके आठ, सोनेपुर, बोलांगीर एंड नुआपाड़ा, कालाहांडी, नबरांगपुर और रायगढ़ और कोरापुट एंड then Malkangiri. तो ये केबी के इनिशिएटिव जो प्रोजेक्ट है वो इसका, ये तीन डिस्ट्रिक्ट को हमने आठ में जो है कन्वर्ट किया है, सो that यहाँ पे हम प्लान कर सके और खास करके सदर्न और western area of the district of the Odisha में। This is important one, clear. So guys ये थे आज के लेक्चर में क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। बाकी इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगी, यहाँ पे Dr Vipan Goyal के नाम से। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप Odisha PCS की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे जो बैचेस हैं Odisha PCS के, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। नहीं तो आप studyiq ऐप के ऊपर जाके, ऐप या वेबसाइट के ऊपर जाके आप Odisha PCS का बैच ले सकते हैं। लाइव है, प्री प्लस मेंस बैचेस हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे, और ये संपूर्ण बैच है और इसमें आप एक कोड डाल, डाल देना वीआईपी लाइव, तो आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.